जय हिंद दोस्तों, भारत में सबसे पहला Donkey Farming की शुरुआत केरल राज्य में की गई। इसे ध्यान में रखते हुए कर्नाटक के मंगलूर में रहने वाले श्रीनिवास गौड़ा जी ने कोरोना के समय अपनी IT वाली सॉफ्टवेयर इंजीनियर की जॉब छोड़ के Donkey Farming की शुरुआत की और बयालीस लाख की निवेश के साथ बीस गधियों को लेकर उन्होंने गधा फार्मिंग की शुरुआत की। इसमें पहले तो उन्हें घर से, अपने दोस्तों से बहुत विरोध हुआ, पर वे डटे रहे। घर वालों को, दोस्तों को और लोगों को गधी के दूध का औषधि गुणों का महत्व बताया और उन्हें ये प्रूव करके दिखाया कि इसके फ़ायदे ज़रूर होते हैं। बाद में जाकर उन्हें सत्रह लाख का पहला ऑर्डर मिला और घर वाले भी खुश हुए। शुरुआती समय में उन्होंने गधियों के साथ साथ खरगोश और कड़कनाथ मुर्गियों को भी पाला था, पर बाद में उन्होंने गधा फार्मिंग पर फोकस करने का ठाना। आज वे अपने गधियों का ख्याल रखते हैं और उनका दूध तीस मिलीलीटर दूध डेढ़ सौ रुपये में बेचते हैं। यह दूध उन्होंने आसपास के मॉल, सुपरमार्केट, दुकानों में बेचने को रखा है। उनका लक्ष्य अगले कुछ सालों में फार्म को बड़ा बना के गधी के दूध के औषधि गुण लोगों तक पहुंचाना है और उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा के उनके लिए वह दूध उपलब्ध करवाना है। उनके आसपास के मार्केट में दूध की कीमत ढाई हज़ार से तीन हज़ार प्रति लीटर मिल जाती है, पर भारत के कई शहरों में इसकी प्राइस सात हज़ार रुपये लीटर भी मिल जाती है। अब देखते हैं गधी के दूध के फ़ायदे। पचास बीसी के समय इजिप्ट की रानी क्लियोपेट्रा भी गधे के दूध से नहाती थी, जिसमें वह हर रोज़ सात सौ गधों के दूध से नहाया करती थी, जिससे उसकी त्वचा हाइड्रेटेड रह के उसे उसकी त्वचा को लाभ भी मिलता था। अब देखते हैं गधी के दूध जिन लोगों को गाय का दूध एलर्जिक पैदा करता है उनके लिए फ़ायदेमंद रहता है, यानी उनके लिए गधी का दूध महत्वपूर्ण है। कई जानकार बताते हैं इससे डायबिटीज़ पेशेंट को भी फ़ायदा पहुंचता है। आज के समय में जानकार मानते हैं गधी का दूध स्किन के लिए लाभ पहुंचाता है। आज कई कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स में इसका इस्तेमाल होता है, जिससे स्किन हाइड्रेटेड रह के सूजन भी कम होती है और उसे मदद मिलती है। इसके कारण अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट जैसी ई कॉमर्स साइट्स पर इससे बने हुए प्रोडक्ट्स बहुत महंगे दिखाई दिए पड़ते हैं। हालांकि गौड़ा जी ने इसे अब ट्रेनिंग सेंटर के तौर पर भी ओपन कर दिया है। तो क्या आप भी उनसे ट्रेनिंग लेकर अपना डोंकी फार्म शुरू करना चाहोगे? ये मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं और इसे अपने सबसे प्यारे गधे दोस्त के साथ शेयर करें, जिससे उसे भी अपना महत्व पता चल सके। धन्यवाद दोस्तों।